नमस्कार आज हम मीरा बाई की कविता मैं तो सांवरे के रंगराची की व्याख्या पढ़ेंगे मैं डॉक्टर रीतु सिंग आपका अपने चैनल अर्थात में स्वागत करती हूँ जिसके अंतरगत मैं अपने विद्यार्थियों के लिए पाठिक्रम में निर्धारित कविताओं की व्याख्या प्रस्तुत करती हूँ आए सबसे पहले हम कवित्री मीरा का सामाने परिचे प्राप्त करें कबीर सूर तुलसी की भाती मीरा मुलता भक्त हैं और भक्तिकाल की प्रमुक कवित्री हैं उनके अराध ही श्री कृष्ण है और उनकी भक्ति माधूरे भाव की भक्ति है वे कृष्ण को कभी प्रिय कभी पती सखा और उद्धारक के रूप में चित्रत करते हैं कृष्ण भक्ति के माग में उन्होंने अपना सर्वस्वत्याग दिया था और राजमहल छोड़ गली-गली कृष्ण भक्ति का प्रचार करती रहती थी वे एक सामन्ती परिवार से थी स्वाभाविक रूप से संतों के बीच उनकी स्वच्छंदता को उनका परिवार पसंद नहीं करता था और उनको बाहर निकलने तथा अपने मन का करने के लिए काफी संघर्ष करना पड़ा था जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उनके देवर राणा जी ने उन्हें मारने तक का प्रयास क्या था मीरा के काव्वे में हमें स्तुरी की आत्म व्यक्ति की तडप सुनाई पड़ती है मीरा अपनी कविताओं से में जितनी साहसी हैं उतनी ही संवेदन सील और भावग भी दिखाए देती हैं आईए हम नरधारित कविता के कास पहले पाठ करें तर पश्चात उसकी व्याख्या करेंगे मैं तो सावरे के रंगराची साज सिंगार पाधि पग घुंगरू लोक लाज तजी नाची गई कुमति लई साधु की संगती भगत रूप भैसाची गाय गाय हरी केगुन निस दिन काल व्याल सूबाची उन बिन सब जग खारो लागत और बात सब काची मीरा स्री गिरधर्न लालसू भगति रसीली जाची सबसे पहले हम इस कविता के शब्द आर्थ को देख लें कुछ शब्द हैं जिनका अर्थ जान लेना आवश्यक है साम्रे अर्थात क्ष्ण जो स्यामले हैं रंगराची यानी रंग में रचना या रंग में रंगना तजिक आर्थ है त्याकर गुमती का अर्थ है बुरी मती काल व्याल अर्थात मृत्य रुपी सर्प। सु राजस्थान में से, राजस्थानी भाषा में इसकार्थ है से, बांची मतलब बांचना या बचना, उने बिन मने उनके बिना, खारो मतलब कड़वा या बुरा या बेस्वादा लगना, कांची मतलब कच्ची, निरर्थक, कच्चा या निरर्थक, आईए, पहले हम इस करविता के संदर्व को समझ ले के जैसा कि हम सभी जानते हैं मीरा कृष्ण की अनन्य भक्त थी और मीरा ने सांसारी कृती रिवाजों को मानने से इंकार करते हुए अपनी स्वतंच जेतना को ही भक्ति का मार्ग बनाया था वे खृष्ण भक्त कवित्री थी किन्तु खृष् मार्ग हैं उसमें से किसी विशेश मार्ग में उन्होंने दिक्षा प्राप्त नहीं की थी मीरा के भजनों में भक्ति के साथ इस्त्री मुक्ति का प्रकर स्वर्भी ध्वनित होता है मीरा साधु की संगती के महत्व का निरुपन इस पद में कर रही है कृष्ण की भक्ती के माध्यम से मीरा ने मुक्ति मार्क का भी संधान किया है वे सांसारिक नियमों और रीतियों के निरर्थकता सिद्ध करते हुए कृष्ण की भक्ति को ही सरीश्ष्ट मानती है आये हम क्रम से दो दो पंक्तियां करकर इस कविता का अर्थ समझते चले हूँ मीरवा इस कविता में कहती है कि मैं तो सावरे के रंग राची मैं तो श्री कृष्ण के रंग में पूरी तरह से रंग गई हूँ तात्पर ही यह है कि मैं सावरे श्री कृष्ण के रंग में रंग गई हूँ सावला यहां इसलिए कहा गया है क्यूंकि सावला एक रंग है और उसे रंग में स्वयम को रंगने की बात मीरा कर रही है कृष्ण के विविध नाम है और उन नामों के साथ जो गुड़ जुड़े हुए है तदनरूप भक्त कवी उन उन नामों का प्रियोग करते हैं तो यहां चुकि रंग में रंगने की बातों कह रही हैं इसलिए यहां उन्होंने कृष्ण के रंग से जुड़ा जो नाम प्रचलित है उसी का प्रियोग किया है और वे कहती हैं कि मैं कृष्ण के स्यामल रंग में कृष्ण के भक्ती के रंग में पूरी तरह से रंग गई और उसका परिणाम यह हुआ है कि साज सिंगार मैंने श्रिंगार किया है कृष्ण के लिए बांधि पग घुंगरू मैंने अपने पैरों में घुंगरू बांधे हैं और लोक लाज तजी नाची लोक लाज को त्याग कर मैं कृष्ण की भक्ती में नाच रही हूँ सुनने में तो यह सामाने लगता है कि इन्तु मीरा जो एक सामन्ती परिवार की बहु बेटी थी जो की परदे में ही रहा करती थी अपने वैधव के बाद जब वो कृष्ण की भक्ती में इस प्रकार लीन हो गई और बाहर निकल कर कृष्ण के नाम का सुरिंगार करती कृष् आचने लगती हैं तो स्वाभाविक रूप से उनका सामन्ती परिवार उनके इस आचरन के प्रती नाराज होता है और उन्हें रोकने की कोशिश करता है। लोक लाज त्याग कर पैर में घुंगरू बांध कर नाचने की बात करते हैं तो यहां मीरा कह रही है कि मैं श्रुकृष्ण के रंग में इस प्रकार रंग गई हूँ कि आज मैं उन्ही के लिए श्रिंगार करती हूँ उनके प्रेम में भजन गाते हुए मैं अपने पैरों में घुंगरू बांध कर लोक लाज सब त्याग कर नाच रही हूँ चाहे उसका कुछ भी परणाम क्यों न हो अगली पंक्तियों में मीरा कहती है गई कुमती लई साधु कि संगती भगत रूप भई साची गाय गाय हरी केगुन निस दिन काल व्याल सूँ बाचे गई कुमती जब मैंने साधु की संगती की अर्थात मैंने कृष्ण भगतों की ज्यानी व्यक्तियों की संगती की है तो मेरे मन में जितनी भी कुमती थी मेरे मन के भीतर जितने भी विकार थे वे सब चले गए मीरा ने यहां साधु की संगती को बहुत महत्व दिया है मीरा को उनकी परिवार की ओर से इसलिए भी वर्जन या वर्जनाए जहेलनी पड़ी थी क्योंकि वो विविद प्रकार के पुर्शंतों के साथ बैठ कर कृष्ण चर्चा किया करते थी मीरा यह जानती थी कि घर में अकेले बैठ कर भक्ती नहीं हो सकती बिना इन महान संतों की संगती के मैं कृष्ण के स्वाभाविक या विशेश रूप को समझ नहीं सकती मीरा अपने परिवार के विपरीत जाकर भी इन साधूं के बीच में बैठती थी जैसा कि हम जानते हैं वो राजस्थान से निकल कर उत्तर प्रदेश तक और ब्रिंदावन तक जाकर वहां के कई संतों से मिलती थी और मीरा एक राश्ट्रिय इस्तर की भगत के तोर पे पहचानी जाने लगी थी यहां इन पंक्तियों में वो कहती हैं कि जब मैंने साधूं की संगती की तो मेरे मन का विकार, मेरे भीतर की कुमती समाप्त हो गई, अज्ञान समाप्त हो गया, भगत रूप भई साची, और अब मैं एक सच्चे भगत के रूप में अपनी पहचान कर पा रही हूं। यहां अगली पंक्तियों में नाम समरण को महत्व देते हुए मीरा कहती हैं, गाय गाय हरी के गुण निस दिन, निस दिन अर्थात दिन रात, मैं दिन रात हरी के अर्थात कृष्ण के गुण का गायन करती रहती हूं। और उसके परणाम स्वरूप काल ब्याल सोबाची, काल रुपी सर्प, मृत्यू रुपी सर्प से मैं बच गई हूं। इसे भी महत्वपुन बात है। कभीर ने भी अपनी पंक्ति में कहा है, कि मैं और राम इस तरह एक मेक हो गया हूं, कि हरी मरी हैं, तो हम महू मरी हैं, हरी न मरी हैं, हम काहे को मरी हैं। अर्थात जब आप अपने अराध्य को प्राप्त कर लेते हैं, परमात्मा को प्राप्त कर लेते हैं, तो बृत्यू का भै भी व्यापता नहीं है। तो मीरा यहां कहती हैं कि मेरे मैंने साध्यों की संगती करके ज्यान प्राप्त कर लिया है, मेरा अज्यान दूर हो गया है और मैं अब एक सच्चे भक्त के रूप में पहचानी जाती हूं, मैंने कृष्ण के गुनों को रात दिन गागा कर कृष्ण का सानिध्य प्राप्त कर लिया है जिसके परणाम स्वरूप अब मुझे मृत्यू का भै भी नहीं है मैं काल रुपी व्याल से भी बच गई हूं अगली पंक्तियों में मीरा कहती है उन बीन सब जग खारो लागत और बात सब काची मीरा कहती है उन बीन मने उनके बिना अर्थाच श्रीकृष्ण के ब तर्क क्यों नहूं मुझे कच्ची लगती है यहां ध्यान दे मीरा एक इस्त्री है और वो अपनी बात कहने के लिए जिन शब्दों का प्रियोक करती है वो भी इस्त्रियोचित शब्द है खारा और कच्चा यह इन चीजों का संबंद पाक कला से है भोजन बनाने से है और प्रिया अर्था स्वादिष्ट वो एक स्त्री होते हुई जानती थी कि खारा जो स्वाध है उसे कोई पसंद नहीं करता कच्ची चीजें हमें हजम नहीं होती है और रसीली चीजें हमें सदयवा कर्षित करती हैं तो वो भक्ति के मार्ग में भी इसी तरह के उधारन देते वे कहती है कि कृष्ण के बिना तो मुझे सारा संसार कड़वा लगता है खारा लगता है बेस्वाब लगता है और बात सब काची और उनकी बात के अलावा अर्थात इश्वर भक्ती की बात के अलावा लोग चाहे जितनी भी लोकला, समाज, दुनिया की बाते करते हैं वे कि मैं अपने गिर्धर लाल से की भक्ती को ही रसीली जाचना मतलब पहचाना है मैंने तो यही पाया है कि संसार में सबसे रसीली चीज अगर कोई है सबसे स्वादिश्ट चीज अगर कोई है सबसे प्रिय चीज अगर कोई है तो वह कृष्ण की भक्ती है तो मैंने इस सारी चीजों को देख लिया है संसार मुझे खारा लगता है संसार के तर्क मुझे अपरिपक को लगते हैं मुझे श्री कृष्ण की भक्ती के अलावा सब चीजे निरठक लगती हैं एक मात्र कृष्ण की भक्ती ही मुझे रस से भरी हुई रसीली लगती है इसलिए मैं संसार को त आकर कृष्ण की भक्ती में लीन रहती हूं अब आये हम इन पंक्तियों के विशेश क्या बातें हैं उस पे थोड़ी चर्चा करें इन पंक्तियों को देखकर हमें ये तो पता चलता ही है कि मीरा कृष्ण की अनन्य भक्त थी वे अपना सरवश्ण कृष्ण को अर्पित कर साद्व की संगर्थी में ही मुक्ति का मार प्राप्त हुआ है मीरा की यहां एक निष्ट भाव की भक्ती भी हमें दिखाई देती है कि कृष्ण के अतुरुत वह और किसी के प्षर्थी भी समर्पित नहीं है मीरा के अगर कविताओं को देखे, उनके पदों को देखे तो सभी गिये हैं, सब में संगितात मक्ता का गुण है और इस कविता में जैसा मैंने पहले बताया एक स्त्रियोचित भाषा का प्रयोग है जिसमें वो स्वाद की बात करती है खारा, कच्चा और रसीला इसके बाद इस कविता की भाषा जो है, वो राजस्थानी हिंदी है रस्सांत है, जो कि भक्ती कविताओं में स्वाभाईक तोर पर होता है अलंकार अगर हम देखे, तो रंगराची साजी सिंगार में अनुपरास अलंकार है, काल ब्याल में रूपक अलंकार है और गाय गाय जो शब्द है, उसमें पुनरुक्ती अलंकार है इन पदों में मुहावरू का सुन्दर प्रयोग किया गया है जिसे कच्चा लगना, बात कच्ची लगना तुलनिय में अगर देखें, तो मीरा की ही भक्ती संबंदी एक कविता को मैं यहाँ उद्रत करूंगी पग घुंगरु बाध मीरा नाची रे, लोग कहें मीरा भई बावरी सास कहें कुल नाची यहाँ पर मेरा भक्ती में पैरों में घुंगरू बान कर नाचने का दावा करती हैं और कहती हैं कि भले लोग मुझे पागल कहें, कुल का नास करने वाली कहें, लेकिन मैं कृष्ण के भक्ती के त्रिक्त और किसी की बात पर ध्यान नहीं दे सकती और वो इस कृष्ण की भक् प्राप्त करती हैं धन्यवाद